हमने पहले पद में देखा बालक कृष्ण बहुत छोटे हैं और उन्हें देखकर माँ यशोदा के मन में अनेक अभिलाषाएँ जागती है। दूसरे पद में थोड़े बड़े हो चुके हैं और वे ग्वाल वालों के साथ वृंदावन गाय चराने जाने की जिद करते हैं। तीसरे पद में हम देखेंगे वे बड़े हो गए हैं और वे मथुरा चले गए हैं। तो वहाँ से उद्धव को ग्वाल बालों को और माँ यशोदा को सांत्वना देने भेजते हैं। तब माँ यशोदा उन्हें संदेशा देते हुए कहती है, हे उद्धव, संदेशो देवकी सो कहियो। वे उद्धव से कहती हैं कि मेरा संदेशा देवकी को जाकर देना। हो तो धाई तिहारे सुत की मया करत ही रहियो, कि मैं तो तुम्हारे पुत्र की धाई माँ हूँ, मैं तो पालन पोषण करने वाली माँ हूँ, तुम तो उसकी माँ हो, फिर भी तुम उस पर अपनी ममता बनाए रखना। यद्यपि टेव तुम जानती उनकी तौ मोही कही आवे। यद्यपि तुम तो उसकी सारी आदतें जानती हो, टेव मतलब आदतें, तुम तो सारी उनकी आदतें जानती हो, फिर भी मेरा मन नहीं मान रहा है, मैं तुम्हें फिर भी कहना चाहती हूँ। प्रात होत मेरे लाड़ लड़ेते माखन रोटी भावे, कि सुबह होते ही मेरे लाडले कृष्ण को माखन रोटी खाना बहुत पसंद है, तो तुम इस बात का विशेष ध्यान रखना। तेल उबटन अरु तातो जल ताही देखी भजी जाते। तेल, उबटन और गर्म पानी, तातो मतलब गर्म पानी, तेल उबटन अरु तातो जल ताही देखी भजी जाते, अर्थात स्नान सामग्री को देखकर वे वहाँ से भाग जाते हैं। जोई जोई मांगत सोई सोई देती, क्रम क्रम करी के नहाते। उसके बाद वो अपनी सारी फरमाइशें पूरी करवाते हैं, मुझे ये चाहिए, वो चाहिए, मुझे ये ला कर दो, तब मैं नहाऊंगा। तब वो जो जो मांगते जाते हैं मैं उन्हें क्रम से देती जाती हूँ, तब कहीं जाकर स्नान करने के लिए तैयार होते हैं। सूर पथिक सुनी मोही रैन दिन, बढ़ियो रहत उर सोच। वो कहती हैं कि हे पथिक, हे राहगीर, तुम उनसे कहना कि मेरा मन जो है दिन रात यही सोचता रहता है, यही चिंता करता रहता है। मेरो अलग लड़े तो मोहन है है करत संकोच, कि वह बहुत ही संकोची स्वभाव का है, वह अपने मुख से कुछ भी नहीं कहेगा। अतः तुम इस बात का विशेष ध्यान रखना, उसकी आदतों का विशेष ध्यान रखना, उस पर अपनी ममता और कृपा बनाए रखना।